बिहार में 7वीं क्लास में पढ़ने वाला बच्चा तीसरी क्लास की किताब नहीं पढ़ पा रहा है। और अब अगर एक या दो बच्चे ऐसे होते तो बात अलग होती, लेकिन पूरे बिहार में 8 लाख ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ते तो 7वीं में हैं, लेकिन उन्हें अगर तीसरी कक्षा का सवाल भी उनसे पूछ लिया जाए तो वो नहीं बता पाएंगे। और ये तब मालूम पड़ा जब गर्मी की छुट्टी के दौरान स्पेशल कैंप इन कमजोर बच्चों को शिक्षा देने के लिए लगाया गया। जी हाँ, एक रिपोर्ट सामने आई जिसमें ये बात बताई जा रही है कि छठी और 7वीं कक्षा में पढ़ने वाले कई ऐसे बच्चे हैं, करीब 8 लाख ऐसे बच्चे हैं जो कक्षा तीसरी की किताब भी नहीं पढ़ पाते हैं, न समझ पाते हैं। और तब जाकर ये बात सामने आई है और अब इनके लिए स्पेशल क्लास की व्यवस्था की गई है। इनके लिए अब समर कैंप लगाया गया है जहां इन्हें पढ़ाया जा रहा है और उसकी लिस्ट पहले तैयार की गई और अब उसी लिस्ट के आधार पर समर कैंप अलग-अलग जगह लगाकर इन बच्चों को शिक्षा दी जा रही है। और उसके बाद अब ये बदलाव देखने को मिलेगा जब स्कूल खुलेंगे और जब ये बच्चे क्लास में जाएंगे और पहले के मुताबिक अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। सब कुछ बताते हैं पूरे रिपोर्ट आपको। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। बिहार के सरकारी स्कूलों में छठी और 7वीं के 8 लाख बच्चे ऐसे हैं जो दूसरी और तीसरी कक्षा की किताबें पढ़ने में सक्षम नहीं हैं। ना ही किताब ये अच्छे तरीके से पढ़ पाते हैं और ना ही समझ पाते हैं। इन्हीं बच्चों की पहचान करके इन्हें समर कैंप में विशेष तौर पर पढ़ाया जा रहा है। स्कूल में गर्मी की छुट्टी है, लेकिन जो बच्चे पढ़ाई में काफी ज्यादा कमजोर हैं उनके लिए अलग से कक्षा लगाई जा रही है। 30 जून तक इनकी ये पढ़ाई जारी रहेगी और इसी दौरान वैसे बच्चों को शिक्षा दी जा रही है जो जैसे तैसे ऊंची कक्षा में एडमिशन तो ले चुके हैं, दाखिला तो ले चुके हैं, लेकिन अगर इनसे सवाल पूछा जाए तो वो दूसरी और तीसरी कक्षा के सवाल तो दूर किताबें भी नहीं पढ़ पा रही हैं। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों पर खास ध्यान दिया जा रहा है। गर्मी की छुट्टी के दौरान ये समर कैंप लगाकर इन्हें शिक्षा देने की कोशिश की जा रही है, जिसमें शिक्षा सेवक और जीविका के संसाधन सेवी के अलावा एनसीसी कैंडिडेट और स्कूल कॉलेज के छात्र होते हैं, उन्हीं के द्वारा इन्हें पढ़ाया जा रहा है। जो पढ़ाई में कमजोर हैं बच्चे, उनकी मदद की जा रही है ताकि जब स्कूल खुले तो उनमें बदलाव नजर आए, पहले के मुकाबले वो पढ़ाई अच्छे तरीके से कर पाए। अगर शिक्षा परियोजना परिषद ने ये समर कैंप शुरू करने से पहले ही जो स्कूल हैं उनको ये निर्देश दे दिए थे कि बच्चों की लिस्ट तैयार कर ली जाए। जी हाँ, पहले से ही राज्य के सभी उनतीस हजार मध्य विद्यालय के प्रिंसिपल को ये निर्देश दे दिया गया था कि ऐसे बच्चों को चिन्हित किया जाए जो पढ़ाई में कमजोर हैं, उनकी पहचान करके एक लिस्ट तैयार की जाए जिसमें उनका नाम, पता, जिला ये सब कुछ मेंशन होना चाहिए, जिसमें ज्यादातर जो बच्चे हैं वो छठी और 7वीं कक्षा में पढ़ते हैं। इस लिस्ट में 30 से 40 फीसदी ऐसे बच्चों का नाम दर्ज पाया गया है जो 7वीं और छठी कक्षा के छात्र हैं, ये बच्चे कहाँ रहते हैं, किस गांव के हैं, ये सब कुछ उस लिस्ट में दर्ज की गई है ताकि बच्चों को अच्छे से पढ़ाया जा सके। बाकी आपको बता दें कि जब स्कूल खुले तो बच्चे अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सके, पढ़ने में सक्षम हो सके, इसी उद्देश्य से ये समर कैंप लगाया गया है। समर कैंप में अभी तक अस्सी हजार स्वयंसेवक जुड़ चुके हैं, जिसमें छब्बीस हजार शिक्षक सेवक हैं और तीस जीविका के संसाधन सेवी हैं, जो मिलकर बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं। करीब 8 लाख बच्चे हैं जो ठीक से किताब भी नहीं पढ़ पाते हैं, उन्हें चिन्हित करके ये लिस्ट तैयार की गई थी। सभी बच्चों को स्पेशल व्यवस्था के तहत ही शिक्षा दी जा रही है ताकि उनकी पढ़ाई बेहतर ढंग से हो सके, आगे वो अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सके। हर दिन बच्चों को पढ़ाने के बाद प्रोग्रेस शीट भी तैयार की जा रही है, जिसमें बच्चे का नाम, उम्र, गांव का नाम, जिला का नाम और जो शिक्षक उन्हें पढ़ा रहे हैं उनका नाम दर्ज किया जाता है। और एक रिपोर्ट के मुताबिक राज्य में करीब बयालीस प्रतिशत बच्चे ऐसे हैं जो दूसरी और तीसरी कक्षा की किताब पढ़ने में भी सक्षम नहीं है, लेकिन इनका दाखिला 7वीं और 8वीं में हो चुका है। और अब इसी रिपोर्ट के आधार पर ये व्यवस्था की गई है, ये समर कैंप लगाया गया है जहां कमजोर बच्चों को शिक्षा दी जा रही है। 30 जून तक ये व्यवस्था जारी रहेगी और इसी दौरान बच्चों को पढ़ाया जाएगा। अगर जो तीसरी कक्षा की किताब भी नहीं पढ़ पा रहे हैं, भले वो 7वीं और 8वीं या 6वीं में होंगे, लेकिन उन्हें पहले तीसरी की किताब पढ़ाई जा रही है, कैसे पढ़ना है, कैसे चीज़ों को समझना है, ये सब कुछ बताया जा रहा है और इसकी जानकारी पहले ही दे दी गई थी। एक रिपोर्ट के हवाले से हमने आपको बताया भी था कि किस तरीके से समर कैंप में भी सरकारी स्कूल में और साथ ही प्राइवेट स्कूल में भी ये समर कैंप लगाए जाएंगे, जहां बच्चों को शिक्षा दी जाएगी। इसके साथ ही बाकी और भी एक्टिविटीज ऐसी कराई जाएंगी जिससे बच्चों का मन लगा रहे और वो समर वेकेशन के दौरान भी अपनी पढ़ाई से दूर ना हो। बाकी इससे जुड़ी कोई अब नई जानकारी आती है तो आपको हम जरूर बताएंगे। तब तक आप इस नई शुरुआत को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहे Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।